पिछली कक्षा में हमने फ्रंट्स वाताग्र के निर्माण, उनसे उत्पत्ति संबंधित जो वायु राशियाँ हैं उनके बारे में चर्चा की थी। वायु राशियों से विभिन्न प्रकार की वायु राशियाँ जहाँ इनका जिनकी सीमा बनाती है, उस सीमा रेखा को हम वाताग्र कहते हैं। आज की कक्षा में हम उन वाताग्र से निर्मित चक्रवात, जो विभिन्न वायु राशियाँ हैं वो जब एक दूसरे की ओर चलती है, एक दूसरे की ओर प्रसारण होता है उनका, तब चक्रवात का निर्माण होता है। तो चक्रवात के बारे में हम अध्ययन करेंगे। सामान्य रूप से जो चक्रवात है वो निम्न बिंदु का केंद्र होता है, निम्न दाब के केंद्र होता है, जहाँ पर दाब न्यूनतम हो केंद्र में, और जैसे जैसे केंद्र से बाहर जाएंगे दाब बढ़ता जाता है। और इसके चारों तरफ जो है सकेंद्रीय समवायु दाब रेखाएं विस्तृत होती है तथा केंद्र से बाहर की ओर वायु दाब बढ़ता जाता है। इसके फलस्वरूप क्या होता है कि परिधि से केंद्र की ओर हवाएं चलने लगती है। जब वायु दाब निम्न केंद्र में निम्न होगा और बाहर उच्च होगा तो क्या होगा, जो केंद्र से जब हम परिधि की ओर जाते हैं तो उच्च दाब जब बढ़ रहा है तो उच्च दाब के क्षेत्र से हमने पहले पढ़ा था कि वायु जो वायु का जो चलना है, हवाओं का जो चलना है, वह हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होता है। तो उच्च दाब से जब वायु केंद्र की ओर चली तो एक सर्कुलेटरी इफेक्ट आ जाएगा कोरियोलिस बल के कारण, या जो हमने फेरेल के नियम में पढ़ा था, तो उस कारण से कोरियोलिस बल के कारण या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, मतलब सुई की रेखा के अनुसार या सुई की घड़ी की सुइयां जो है उसके विपरीत, दोनों दिशाओं दोनों तरफ से एक चक्रवाती स्थिति उत्पन्न हो जाती है जिसे हम चक्रवात कहते हैं। अब ये उत्तरी गोलार्ध में जो होगा, ये मैंने एक ऊपर सिंबल बना रखा है N, letter N, cyclone circulation का जो नियम है वो क्या है कि उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में कैसा होगा। उत्तरी गोलार्ध में तो एन के आगे ऊपर और नीचे आप एरो बना दो तो वो एंटी क्लॉकवाइज दिखेगा। तो उत्तरी गोलार्ध में हमेशा चक्रवात जो होगा वो उसमें हवा की घूर्णन की जो गति होगी गति होगी वह एंटी क्लॉकवाइज यानी घड़ी की सुई के विपरीत होगी, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में ये घड़ी की सुई के अनुरूप होगी, मतलब क्लॉकवाइज होगी। तो सर्कुलेशन जो होगा चक्रवातों का इस तरीके से होता है। अब हम मैंने एक चित्र के अंदर चक्रवात का एक ग्राफ मतलब डायग्राम बनाया है, जिसमें आप देख सकते हो कि ये जो रेखाएँ हैं, उनके ऊपर मैंने लिखा है एक हज़ार ग्यारह एम बी, एक हज़ार नौ एम बी, एक हज़ार सात एम बी, एक हज़ार पाँच एम बी, एक हज़ार तीन और एक हज़ार एक। सेंटर में जो है, जो केंद्र का जो गोला बनाया हुआ है उसमें एक हज़ार एक एम बी लिखा हुआ है। मतलब ये हुआ कि ये आइसोबार्स हैं, समदाब रेखाएँ हैं, जो ये दर्शा रही है कि इन क्षेत्रों में वायुदाब किस प्रकार का है। तो समदाब की जो रेखाएँ हैं वहाँ से हवाओं का चलना एरो के द्वारा समझाया गया है। एरो आप देखो परिधि से केंद्र की ओर जा रहे हैं, तो ये वायुदाब है। अब इसमें एक तो वार्म सेक्टर लिखा हुआ है, एक कोल्ड सेक्टर लिखा हुआ है। मतलब जो दक्षिण नीचे की ओर है, दक्षिणी भाग की तरफ जो है उसमें वार्म सेक्टर है और उत्तरी भाग की तरफ जो है इसमें कोल्ड सेक्टर है। मैंने और, और यहाँ जो इनकी जो सीमा रेखा होती है वार्म और कोल्ड के बीच में, ये वाताग्र है। तो कोल्ड फ्रंट जहाँ लिखा हुआ है वहाँ पे ट्रायंगुलर एरोज बनाए हुए हैं, ट्रायंगुलर डिजाइन के त्रिकोणीय रूप के एरोज बनाए हुए हैं, जिससे ये, ये दर्शाया गया है कि शीत जो वायु राशि है वह उष्ण वायु राशि की तरफ अग्रसित हो रही है। और जहाँ पर वार्म से वार्म फ्रंट लिखा हुआ है वहाँ पे जो है सेमी सर्कुलर अर्धगोलाकार ऐसी डिजाइन्स बनाई गई है। इसका मतलब ये हो गया ये वार्म फ्रंट है। तो कोल्ड फ्रंट तो त्रिकोणात्मक रूप से दर्शाया जाता है और वार्म फ्रंट जो है अर्धगोलाकार बिंदुओं द्वारा दर्शाया गया है। तो जब फ्रंट होता है, वाताग्र होता है शीत वायु राशि के और उष्ण वायु राशि के बीच में, वह जब घुलना शुरू हो जाता है, मतलब एक हवाएँ एक दूसरे की ओर अग्रसित अग्रसित होनी शुरू हो जाती है, तो क्या होता है कि ये चक्रीय स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो ये इस प्रकार के जो चक्रवात होते हैं वो मोस्टली टेम्परेट एरियाज या शीतोष्ण भाग में पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें शीतोष्ण चक्रवात कहते हैं। तो ये शीतोष्ण प्रकार के चक्र चक्रवात होते हैं, इनको अपन तीन तरीके से विभाजित कर सकते हैं, गतिक चक्रवात, तापीय चक्रवात या गौण secondary cyclones, dynamic cyclones, thermal cyclone and secondary cyclone. ये तीन प्रकार से विभाजित किए जाते हैं। डायनेमिक वो होते हैं जो शीत वायु राशि, शीत वायु राशि मतलब किसी हवा के चलने के कारण, किसी फिजिकल फोर्स के कारण जो है, जो ठंडा ठंडी ठंडा जो वायु राशि है वह उष्ण वायु राशि की तरफ अग्रसित होनी शुरू हो जाती है। तो ये डायनेमिक Cyclones होते हैं। तापीय होते हैं जो सूर्य सूर्यताप के चक्रवात के कारण उत्पन्न होते हैं, जहाँ पर हीट के कारण केंद्र में निम्न दाब का क्षेत्र बन जाएगा और उस, उसका, उसको फिलअप करने के लिए, उसको भरने के लिए चारों तरफ़ से हवाएँ चलेगी तो उसे हम डायनेमिक चक्रवात कहते हैं। और सेकेंडरी मतलब गौण मतलब इस तरह का चक्रवात जो है प्राय मुख्य चक्रवात के विलीन होने पर उसके पीछे शीत वातावरण की ठंडी हवा के गर्म सागर के ऊपर चलने के कारण बनता है। यह अल्पकालिक है तथा क्षीण होता है। मतलब कुल मिला के जब ये चक्रवात खत्म होने की स्थिति होती है तब यह गौण चक्रवात कहलाता है। तो टेम्परेट Cyclones को हमने इस तरीके से विभाजित किया। अब टेम्परेट Cyclones के आकृति जो है और विस्तार है वो मैंने इस डायग्राम के द्वारा समझाया है तुमको कि इसमें ये जो है मैंने जो चित्र बनाया है वो है उत्तरी गोलार्ध के लिए, क्योंकि इसमें आप देखोगे जो वायु राशि है, गर्म वायु राशि और शीत वायु राशि दोनों में हवाएँ का चलना जो है सुई की घड़ी के विपरीत दिशा में चलना हो रहा है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है ये। तो इस कारण से हम इसे ये कह सकते हैं कि ये उत्तरी गोलार्ध का शीतोष्ण प्रकार का चक्रवात है। अब इसके जो सोर्स रीजन है वो मुख्यतः प्रशांत महासागर में उत्पन्न होता है। उत्तरी अमेरिका के जो कोलोराडो का पर्वतीय क्षेत्र है उसके तटीय भाग में उत्पन्न होता है, मैक्सिको की खाड़ी में उत्पन्न होता है और आइसलैंड, बेरेंट सी और यूरोप के महाद्वीप के आसपास ये इस तरह के चक्रवात हमें देखने को मिलते हैं। प्रमुखतः उच्च अक्षांशीय क्षेत्र हैं ये, जो ट्रॉपिकल एरियाज में न पड़ के टेम्परेट एरियाज के अंतर्गत आते हैं। तो ऐसी जगहों पर इसका चक्रवात का उत्पन्न होता है। दूसरी प्रकार का जो चक्रवात है वह है ट्रॉपिकल साइक्लोन या उष्णकटिबंधीय साइक्लोन, जो मैंने दूसरे चित्र के अंदर समझाया है। इसका उत्पन्न होना मुख्यतः सागरीय भाग पर होता है और इसके समीप में एक स्थलीय भाग होना चाहिए, पहली शर्त तो ये है। दूसरा, यह पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेके तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य होता है। तीसरा, ये पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश से तीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य होता है। चौथा नियम यह है कि इसके लिए एक मध्य में निम्न वायुदाब का क्षेत्र होना आवश्यक है, जिस जहाँ से अत्यंत ताप के कारण हवाएँ ऊपर की ओर उठने लग जाती है, तो चारों तरफ से हवाएँ इसको भरने के लिए, इस वैक्यूम को फिलअप करने के लिए जो सभी दिशाओं से हवा इसकी ओर हवाओं का खिंचाव होगा और इस कारण से उत्तरी गोलार्ध के अंदर ये प्रतिचक्रवातीय स्थिति उत्पन्न कर लेगा और दक्षिणी गोलार्ध के अंदर ये प्रतिचक्रवाती सॉरी घड़ी की विपरीत दिशाओं के अनुरूप इसमें घूर्णन शुरू हो जाएगा और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुसार इसमें घूर्णन शुरू हो जाएगा। तो ये नेसेसरी कंडीशन है। अब हम इसकी अगर एनाटॉमी पढ़ें, इसका डिसेक्शन करें हम, तो हम ये देखेंगे मध्य में इसमें एक जो गोला बनाया हुआ उसमें लिखा हुआ आई, मतलब ये चक्षु है, इसका आँख है इसकी साइक्लोन की, जहाँ पर हवाएँ वर्टिकल रूप से मतलब लंबवत रूप से ऊपर से नीचे की ओर बैठेगी। तो ऐसे चक्रवात को जो हम इसमें जो है मध्य में काम स्थिति हो जाती है मतलब हवाएँ बिल्कुल ही शांत रहती है, हवाओं का अधिक चलन नहीं होता, लेकिन जो मेघ है, मेघ से आच्छादित रहता है यह पूरा भाग, और इसमें इसकी जो पेरिफेरी है, इसका जो रेडियस है, इसकी त्रिज्या है, वो 10 से 50 किलोमीटर की होती है। इस चक्षु के चारों तरफ़ जो हम होती है वो होती है चक्षु भित्ति यानी आई वॉल। चक्षु भित्ति जो है उसकी, उसमें विंड स्पीड हमें सबसे मैक्सिमम मिलेगी। ये विंड स्पीड वेरी करती है तीस पैंतीस नॉट से पैंसठ नॉट तक, और पैंसठ नॉट से अगर अधिक भी हो जाती है तो ये भयंकर चक्रवात का रूप धारण कर लेता है, जिसमें जन और माल की हानि होना लाजमी है। इसकी जो कुल चौड़ाई है वो 10 से 13 किलोमीटर है, मतलब चक्षु से लेके 10 से 13 किलोमीटर की चौड़ाई की पट्टी जो होगी उसे हम आई वॉल कहेंगे, चक्षु भित्ति कहेंगे। इसमें सबसे सर्वाधिक विनाशकारी होता है, इसमें तूफान भी आता है, तेज हवाएँ भी आती है और साथ के साथ इसमें वर्षा भी तीव्र होती है, जो क्यूमुलोनिम्बस प्रकार के जो बादल होते हैं उनसे इनकी इसमें बरसात होती है। इसके पश्चात जो चारों तरफ का भाग है वो उसको उसको हम बोलते हैं स्पाइरल बैंड। स्पाइरल बैंड जो है कुल उसकी चौड़ाई 100 किलोमीटर है और 100 किलोमीटर में इसमें जो हवाएँ होती है वह प्रतिचक्रवाती रूप से ऊपर की ओर उठती है, इसको हम स्पाइरल बैंड बोलते हैं। इसमें स्पाइरल बैंड के अंदर जो विंड की स्पीड होगी वो पैंतीस से पैंसठ, पैंतीस नॉट से कम होगी और पैंसठ नॉट तो इसमें कतई नहीं होगी। तो पैंतीस से पैंसठ इसलिए लिखा है मैंने ताकि इसमें ये ध्यान रहे कि पैंसठ नॉट की स्पीड जो है आई वॉल के अंदर होती है, स्पाइरल बैंड के अंदर नहीं होती। इसके बाहर का जो क्षेत्र, मतलब ये ढाई सौ किलोमीटर तक का क्षेत्र या हज़ार किलोमीटर तक का क्षेत्र, इसको आउटर सर्कुलेशन के अंतर्गत मानते हैं। और ये जो चक्रवात हैं वो उत्तरी गोलार्ध में तो उत्तर पश्चिम की ओर और पश्चिम की ओर चलते हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से पश्चिम की ओर इनका चलना होता है। तो आज हमने साइक्लोन दो प्रकार के, शीतोष्ण और उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में अध्ययन किया। आप इसको विस्तार से इसका अध्ययन करें और कोई प्रश्न हो तो ज़रूर पूछें। धन्यवाद। आज।